So hello everyone and I welcome you all to NEET Rankplus channel. आज इस वीडियो में बेसिकली मैं आपको देने वाला हूं अपडेट्स, जो ऑफिशियल अपडेट्स हमारे पास आई है NTA की तरफ से, और जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जो केसेस फाइल थे उन पे क्या अपडेट्स हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे इंपॉर्टेंट जो खबर हमारे पास है वो है दिल्ली हाई कोर्ट से। तो दिल्ली हाई कोर्ट में आज हियरिंग थी और हियरिंग में जो हमारे लॉ ऑफिसर हैं सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता जी, वो हमारे पास आए थे, NTA की तरफ से थे बेसिकली ये। और इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा भाई बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि अब इंडिविजुअल बच्चों ने भी क्या कर रहा है, केस फाइल करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि उनको पता लगा कि आवाज अगर उठाएंगे तो ही लोग सुनते हैं, है ना। बिन मांगे तो बेटा भगवान भी कुछ नहीं देता है, भगवान से भी मांगना पड़ता है। ऐसा ही क्या है कि जो लोग आवाज उठाते हैं उन्हीं को फायदा होता है। ये हमने देखा कि 1563 स्टूडेंट्स वो थे जिनको ग्रेस मार्क्स मिला, जिन्होंने केस फाइल किया था। तो बहुत सारी हमारे पास क्या है पीएल्स वगैरह आ रही है। तो तुषार मेहता जी ने कहा कि जितने भी केसेस हैं इनको आप क्या करिए, सुप्रीम कोर्ट भेज दीजिए। जो हाई कोर्ट में केसेस आ रहे हैं, जो एक क्लब अगर हम कर देंगे तो कोई कंफ्लिक्टिंग इश्यूज नहीं रहेगा। आप यहां पे देखिए क्या बोला है उन्होंने। उन्होंने बोला Mehta told the court that petitions related to the NEET UG exams have been filed before several high courts of the country and to ensure that there are no conflicting views by the high courts, the NTA will request the Supreme Court to hear all such matter. यानी कि जितने भी मैटर्स आपके पास आ रहे हैं उन सारे मैटर्स को आप ट्रांसफर कर दीजिए सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट उसकी सुनवाई करेगा। तो ये फर्स्ट अपडेट है। सेकंड अपडेट इसी में अगर मैं आपको बताऊं तो वो ये है कि इन्होंने हमारे पास ये माना सॉलिसिटर जनरल ने कि मेन तीन इश्यूज हमारे पास हैं, ठीक है। तो इन्होंने खुद ही बोला कि मेन तीन इश्यूज हैं। पहला इशू हमारे पास है पेपर लीक का, कि नीट यूजी का पेपर लीक हुआ है। दूसरा है कि जो ग्रेस मार्क्स मतलब प्रोवाइड करे हैं उनमें क्या इशू रहा है। और तीसरा इशू ये है कि जो फिजिक्स का क्वेश्चन था ना, जिसमें एटम वाला, जिसमें दो ऑप्शन जो थे वो सही हो गए, तो उसके ऊपर है। मुझे लगता है कि भाई ये वाला थर्ड वाला तो कोई ज्यादा बड़ा इशू है नहीं, ये दो क्वेश्चन चलिए ओल्ड एनसीईआरटी और न्यू एनसीईआरटी का इशू है तो वो गलती हो जाती है, उसको तो आप हटा दीजिए। मेनली ये दो इश्यूज हैं, एक तो ग्रेस मार्क्स कैसे मिले, और अगर आप डेटा देखेंगे तो डेटा के अकॉर्डिंगली ऐसा लग रहा है कि ग्रेस मार्क्स जो है लाख से ज्यादा बच्चों को मिले हैं, बट NTA के ऑफिशियल्स कह रहे हैं कि 1563 स्टूडेंट्स को ही ग्रेस मार्क्स मिले गए हैं। और ये पहला इशू जो है पेपर लीक का, तो पेपर लीक के लिए क्या-क्या चीजें बोल रहे हैं, ठीक है। अब स्टे, हमने स्टे भी माना था कि काउंसलिंग में स्टे मिल जाए, कि नीट की काउंसलिंग ना हो जब तक रिजल्ट नहीं आए हमारे पास कोर्ट का, बट कोर्ट ने मना कर दिया कि कोई स्टे अभी नहीं लगाएंगे और तीन जगह जो है वो मना हो चुकी है। देखिए सुप्रीम कोर्ट में फिफ्टींथ ऑफ मे को भी बोला गया था कि काउंसलिंग में स्टे लगाइए, मना कर दिया था। इलेवेंथ जून कल की अगर बात करूं तो सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया था कि कोई स्टे नहीं रहेगा। दिल्ली हाई कोर्ट में आज सुनवाई थी ट्वेल्थ जून को, आज भी दिल्ली हाई कोर्ट ने मना कर दिया कि काउंसलिंग में कोई भी स्टे नहीं लगेगा, जैसा प्रोसेस चल रहा है वैसा ही चलता रहेगा। एट्थ ऑफ जुलाई को आपकी जो सुनवाई है सुप्रीम कोर्ट में, उसमें देखेंगे कि क्या आ, कुछ बाहर निकल के चीजें आ रही हैं या नहीं आ रही है। देखिए कोर्ट तो प्रूफ माँगता है, प्रूफ होंगे तो बात होगी, अदरवाइज कोर्ट किसी भी चीज को नहीं रोक रहा है। ये एक सेटबैक है, बट, अ, चलिए आप ये भी समझते हैं कि ये जो प्रोसीजर है ना लॉ का, वो इसी तरीके से चलता है। अब इसके साथ साथ एक अपडेट हमारे पास और रही, जैसा आप जानते हैं कि सोशल मीडिया में बहुत खबरें आ रही हैं, अब तो हर एक न्यूज चैनल जो है वो नीट की खबर को क्या कर रहा है, लेके आ रहा है। तो NTA ने काफी एक अच्छा काम किया, और वो अच्छा काम क्या किया कि अपने तरफ से एक ऑफिशियल अपडेट बाहर निकाली ताकि जो फेक न्यूज आ रही है वो फेक न्यूज ना आए। उसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन से मैं आपको कुछ पॉइंट्स यहां पे बताता हूं जो NTA के द्वारा थे। पहला सिक्सटीन पॉइंट पर अगर मैं कहूं तो यहां पे लिखा है कि what was the role of grievance redressal committee in giving the compensatory marks for time loss and why was it done, कि क्यों ऐसा हुआ। तो इन्होंने कहा कि हमारे पास काफी सारी रिट पिटीशन आई थी हाई कोर्ट्स में, और जिन लोगों ने रिट पिटीशन फाइल करी थी उनको हमने ग्रेस मार्क्स दे दिया। तो भाई ऐसा क्यों किया आपने, सिर्फ उन्हीं को क्यों दिया? अगर आ, किसी के साथ कुछ गड़बड़ हुई है तो आप सभी को दे दीजिए। Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. तो ये कंसर्न है, इस पर केस चल रहा है। और इन्होंने बोला कि इन्होंने सीसीटीवी कवरेज वगैरह सब कुछ देखी थी, तो ये पूरा का पूरा वही जो पुराना एक ऑफिशियल इनका आया था उसी को चिपका दिया। फिर दिया है how were the compensatory marks calculated, तो इसने बोला कि क्लैट का एग्जाम का नोटिफिकेशन था, है ना, उसमें भी यही सेम इशू था। हमारे पास इशू है कि टाइम लॉस का, तो वहां से हमने जो फॉर्मूला सुप्रीम कोर्ट ने बोला था उसको यहां पे अप्लाई कर दिया, यहां पे ये बोल रहे हैं 718 और 719 मार्क्स कैसा है, इसके लिए इन्होंने बोला कि कंपेंसेटरी मार्क्स की वजह से आ रहे हैं। फिर इन्होंने बोला कि क्या सिर्फ 1563 स्टूडेंट्स को ही कंपेंसेटरी मार्क्स मिले हैं, जो ग्रेस मार्क्स है वो मिले हैं? बोल रहे हैं कि हाँ सिर्फ इन्हीं को मिले हैं, इसके अलावा किसी को भी नहीं मिले हैं, ठीक है। फिर बोल रहा है कि 44 perfect scorer 720 out of 720 who benefited from the physics question. तो 44 ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको फिजिक्स के क्वेश्चन का बेनिफिट हुआ है। तो इसमें बोल रहा है कि क्यों ऐसा हुआ, because ये एनसीईआरटी में कुछ इशू था, old NCERT new NCERT issue में, इसलिए बेनिफिट ऑफ डाउट जो है वो स्टूडेंट की तरफ जा रहा है। तो ये तो बहुत अच्छी बात है कि स्टूडेंट की तरफ बेनिफिट गया है। और ये मैंने पहले भी बोला था जब पेपर का इशू आ रहा था, कई लोग कह रहे थे कि ये क्वेश्चन जो है गलत है, मैंने बोला था कि बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए, या तो इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर दो या इन दोनों ऑप्शन को सही कर दो, ठीक है। तो दोनों ऑप्शन को NTA ने क्या किया था, सही यहां पर कर दिया है। फिर बोला है कि NTA क्या अनफेयर मीन का, देखिए ये वाली बहुत बड़ी अपडेट है क्योंकि यहां पे what action NTA is taking on unfair mean cases, तो NTA ने यहां पे खुद बताया कि टोटली नीट यूजी 2024 में 63 केसेस आए हैं यूएफएम के, और यूएफएम पर उन्होंने कुछ कुछ एक्शंस लिए हैं, और इस यूएफएम में पेपर लीक का, बट ये बोल रहे हैं कि पेपर लीक का नहीं है, अगर ये पेपर लीक प्रूफ हो जाता है तो बहुत ज्यादा चांसेस आपके पास हैं कि क्या हो जाए, री नीट हो जाए, है ना। री नीट के बहुत ज्यादा चांसेस बनेंगे अगर ये 63 जो है, क्योंकि अगर मैं बात करूँ 20, जब ये 18 में हमारे पास क्या हुआ था, दोबारा री नीट हुआ था 2015 में, तो 2015 में जो री नीट दोबारा हुआ था तो उसका मेन जो अगर आप नंबर ऑफ स्टूडेंट्स देंगे तो 44 स्टूडेंट्स वहाँ थे, तो 44 स्टूडेंट्स वहाँ थे और यहाँ पर कितने 63, तो ज्यादा स्टूडेंट्स हैं, तो ज्यादा चांसेस हैं कि री नीट आपके पास हो जाए। फिर आगे आते हैं, एक और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट जो मुझे यहाँ पे लगी वो ये है कि ये बोल रहा है कि is it true that there has been a paper leak in Bihar and Godhra, कि बिहार और जो गोधरा में पेपर लीक हुआ है ऐसी खबरें आ रही हैं, उसके ऊपर आप क्या बोलते हो? इसको मैं पूरा पढ़ के सुनाता हूं। ये बोल रहे हैं it is to be noted that none of the reports are backed with evidence. कोई भी रिपोर्ट जो आई थी उसमें एविडेंस नहीं है, और आप ये देख रहे हैं कि एविडेंस नहीं है, इसी की वजह से जो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट है वो काउंसलिंग पे स्टे नहीं लगा रहा है। तो मैं इन्वेस्टिगेशन एजेंसी मतलब जो है वो इतनी ज्यादा एफिशिएंट नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो यहाँ पे एविडेंस निकाल के लेके आ पाए। तो सीबीआई इंक्वायरी अगर होगी, क्योंकि सीबीआई तो ज्यादा एफिशिएंट है भाई, सबसे ज्यादा बढ़िया इन्वेस्टिगेशन कौन करती है, सीबीआई करती है। तो सीबीआई जो है वो मुझे लगता है कि 100% लेके आ सकती है यहाँ पर कुछ ना कुछ, जो है एविडेंस, क्योंकि ये NTA तो बिल्कुल मना कर रही है। ये बोल रही है कि these cases seems to be related to cheating. ये कह रहा है कि भैया ये तो चीटिंग के केसेस हैं और इम्पर्सनेशन के केसेस हैं। इम्पर्सनेशन यानी कि कोई दूसरा बंदा किसी का दूसरा एग्जाम दे रहा है और पेपर लीक का नहीं है। बिहार और गोधरा में ये कह रहे हैं पेपर लीक का कोई इशू नहीं है। ये बोल रहे हैं while the outcome of the investigation in aforesaid cases is awaited, but ji outcome जो है वो अवेटेड है। Security protocols, standard operating procedures जो NTA के रहते हैं, इन्होंने बोला कि हमने भी फाइंड किया है कि पेपर जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं हुआ है। देखिए यहाँ पर ये पूरा का पूरा लिखा है, इसी में फर्दर इन्होंने अपने जवाब में लिखा है कि NTA has its own security protocols and SOP. It has been found that all the question papers which have been printed have been accounted for and there is no question of paper leak. तो कोई पेपर लीक यहाँ पर नहीं हुआ है, ऐसा NTA कह रही है। अब देखिए ये जो एविडेंस है ना, ये आप सोचिए कि एविडेंस नहीं आएगा तो फिर कुछ नहीं आएगा, क्योंकि जो कोर्ट है ना वो बेटा एविडेंस की सुनता है, वो हमारी किसी की नहीं सुनता, वो इमोशंस नहीं सुनता, वो यहाँ पर क्या सुनेगा, वो एविडेंस देखेगा, और एविडेंस कहाँ से मिलेंगे, सीबीआई इंक्वायरी से मिलेंगे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट हमारे पास पॉइंट है कि सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए, क्योंकि अच्छी तरीके से जाँच होगी तभी तो एविडेंस आएँगे, अदरवाइज जाँच ही नहीं होगी तो एविडेंस किस बात के, राइट। तो ये जो आवाज है ये आपको रोकनी नहीं है। इसके अलावा बोला है कि सवाई माधोपुर राजस्थान में क्या इशू हुआ था भाई, वहाँ पे भी पेपर लीक का इशू आ रहा था, इंटरनेट पे पेपर्स जो होते वो वायरल हो गए थे। तो इसमें उन्होंने कहा कि एग्जामिनर जो था वहाँ पे, उसकी गलती थी। तो ये यहाँ पे बोल रहा है कि सेंटर सुपरिटेंडेंट जो था उसकी गलती थी, उसने क्वेश्चन पेपर जो था वो गलत बांट दिया था और बच्चों ने हंगामा क्रिएट कर दिया, और बच्चों ने हंगामा क्रिएट किया, बच्चे बाहर निकल गए और वही पेपर जो है वो सर्कुलेट हुआ मीडिया में। बट बच्चा अगर बाहर निकल गया तो कोई बच्चा अंदर नहीं जा सकता किसी सेंटर में, तो जो इंफॉर्मेशन बाहर आई है वो अंदर नहीं पहुँच सकती, अंदर वाले स्टूडेंट्स के पास वो खबर नहीं पहुँची। तो इसका मतलब पेपर लीक नहीं है, ठीक है। और इसको ऐसा दिखाया जा रहा है, प्रोजेक्ट किया जा रहा था कि पेपर लीक हुआ है, तो इससे भी वो डिनाई कर रहे हैं कि कोई यहाँ पर नहीं हुआ है। फिर एक और अगर हम यहाँ पर बोलें तो यहाँ पर देखिए ये वायरल वीडियो की बात कर रहा है, ठीक है, एक वायरल वीडियो की बात कर रहा है कि viral video alleging discrepancy in NEET UG scoring and the receipt of torn OMR. तो आप देखेंगे कि एक लड़की थी जिसकी ओएमआर शीट जो थी, ऐसा कहा जा रहा था कि भाई फटी हुई है, और उसकी ओएमआर शीट असली में फटी हुई थी, नहीं फटी हुई थी, तो उस पर NTA ने कहा है कि हमारे पास जो थी वो इंटैक्ट थी, उसका जो रिजल्ट है वो दे दिया गया है, तो आप उस रिजल्ट को वहां पे वो जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं। इसके अलावा आपको यह भी पता है कि दोबारा से एक कमेटी बनाई गई है जो देखेगी कि कंपेंसेटरी मार्क्स किस तरीके से दिए गए हैं, क्या वो सही दिए गए हैं, नहीं दिए गए हैं, और ये रिपोर्ट जो है वो फिर, अ, NTA, अ, कोर्ट में भी फाइल करेगा। तो क्योंकि NTA से सारे सवाल पूछे हैं कोर्ट ने कि बताइए क्या-क्या मतलब आपके चीजें हैं, एविडेंस जो है, है ना, क्योंकि मतलब आप सोचिए कि अगर कोई एक स्टूडेंट पीएल डाल रहा है तो वो एविडेंस तो नहीं प्रोवाइड करेगा ना भाई, वो कोई जासूस तो नहीं है कि एविडेंस प्रोवाइड कर देगा कि ये एविडेंस है। एविडेंस तो जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है वही प्रोवाइड करेगी, कोर्ट में तो बस केस होगा, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जो है वो क्या प्रोवाइड करेगी, वही तो एविडेंस प्रोवाइड करेगी। तो एविडेंस अभी नहीं है, इसकी वजह से ये जो हमें सेटबैक्स लग रहे हैं। बट आप एक चीज जरूर देखेंगे, ये जो सोशल मीडिया में हम एक्टिव हो रहे हैं इसकी वजह से NTA जो है वो रिस्पॉन्स तो दे रहा है, सुन तो रहा है कम से कम हमारी। आप देखेंगे जितने भी लोग ट्विटर पे लिख रहे हैं कि NTA के बारे में कि स्कैम वगैरह हो रहा है, इसका NTA खुद ऑफिशियल हैंडल से रिप्लाई कर रहा है ट्विटर पे, खुद ऑफिशियल हैंडल से क्या कर रहा है, रिप्लाई कर रहा है। देखिए जब आप देखिए यहां पर सब में क्या करा है, ऑफिशियल हैंडल से क्या करा है, रिप्लाई किया है। तो एक प्रेशर तो NTA पे बन ही रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है। और आप ये देखेंगे कि अगर ये चीज प्रूफ होगी, जो केसेस चल रहे हैं, एविडेंस अगर आ गए कि पेपर लीक हुआ है और इतने सारे स्टूडेंट्स यूएफएम में इन्वॉल्व थे, तो री नीट के चांसेस हैं। तो आप अपनी पढ़ाई भी साथ-साथ करते जाइए। देखिए ये लड़ाई तो हम हैं और हम आपके साथ हैं और ये लड़ाई जरूर जीतेंगे, आप अकेले नहीं हैं इस लड़ाई में। बल इसके साथ साथ मैं आपको ये भी कह रहा हूं कि री नीट अगर होगा और आप सोचें कि यार मैं नहीं पढ़ूंगा तो दिक्कत रहेगी। इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बिकॉज सारी ऑथेंटिक अपडेट्स मैं आपको यहां पे प्रोवाइड करूंगा और यहां पर हमारी पूरी टीम प्रोवाइड करेगी। इसके अलावा आपके लिए हम ये, मैं ये भी बता दूं कि NEET Rankplus के कोर्सेज भी यहां पर आ चुके हैं। अगर आप क्लास 8 से 10th तक की पढ़ाई कर रहे हैं या फिर आप 11th में हैं, 12th में हैं और नीट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्सेज के बेनिफिट्स क्या-क्या हैं, वही सबसे पहले गेमिफाइड क्विजेस आपको मिलेगी, लाइव टू लाइव क्लासेस रहेंगी, वन टू वन मेंटरशिप है, A R V R and three D classes यहाँ पर रहेंगी, डी एस ए है, डेली सेल्फ एनालाइजर है आपके लिए, एंड वन टू वन मेंटरशिप आपके पेरेंट्स के लिए भी है, ठीक है। इसके अलावा अभी मैं यहाँ पे बात करूं तो आपको कोई भी डिटेल अगर चाहिए तो आप कॉल कर सकते हैं एडमिशन लेने के लिए nine double one six three hundred three hundred पे आप कॉल कर सकते हैं एडमिशन के लिए। इसके अलावा व्हाट्सएप पे भी हमें क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आप आ, हमें मैसेज कर सकते हैं nine double six double zero nine double zero four nine पर। इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप देख सकते हैं कि राजकुमार राव जी हमारे rankplus के बारे में क्या कह रहे हैं, क्या है एडटेक। इस वीडियो में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना नीट की अपडेट्स के लिए। देखिए मैं ये कह रहा हूं कि आप पढ़ाई करते रहिए, हम।